मेष राशि वालों के लिए दिसंबर महीना बहुत ही अच्छा रहने वाला है, क्योंकि आपके काम को बहुत अच्छी रफ्तार मिलेगी। खासकर जो ग्लैमर वर्ल्ड से जुड़े हुए हैं, जो शुक्र से रिलेटेड काम करते हैं, उनको इस माह बड़ी सफलता प्राप्त होगी। कोई बड़ा ऑर्डर मिल सकता है, आपके काम को रफ्तार जरूर प्राप्त होगी। वहीं एक ब्रांडिंग आप अपने काम की करते हुए दिखाई देंगे। वहीं विवाह में आ रही बाधाएं दूर होगी। शुभ समाचार इस माह आपको मिलने वाले हैं। साल का अंतिम महीना है और क्या क्या आपके साथ घटित होगा अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहिए। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने सोशल मीडिया परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने दिसंबर माह का मेष राशि वालों का मासिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और देखते ही देखते वर्ष दो हज़ार चौबीस कब चला गया और दो हज़ार पच्चीस का आगमन होने जा रहा है। साल का ये लास्ट महीना है और ये महीना बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस माह में कुछ कार्य आपके इस साल के जो अधूरे हैं वो पूरे हो सकते हैं और कुछ कार्यों में दिक्कतें आ सकती है। ये साल जाते जाते आपके लिए क्या लेकर आएगा, इस बारे में इस पूरे वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगी। तो शुरुआत करते हैं व्रत और त्योहारों से। ग्यारह दिसंबर को मोक्षदा एकादशी का पर्व मनाया जाएगा। चौदह दिसंबर को पिशाच मोचन श्राद्ध किया जाएगा। सोलह दिसंबर को मलमास प्रारंभ हो रहा है। वहीं तेईस दिसंबर को कालाष्टमी का पर्व मनाया जाएगा। पच्चीस दिसंबर को क्रिश्चियन पर्व क्रिसमस डे आ रहा है, जो कि पूरा वर्ल्ड मनाता है। छब्बीस दिसंबर को सफला एकादशी का पर्व मनाया जाएगा और तीस दिसंबर को आ रही है सोमवती अमावस्या। इकतीस दिसंबर साल का लास्ट दिन और उसके बाद में शुरू हो जाएगा आंग्ल नव वर्ष। तो बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं ग्रह गोचरों की स्थिति पर कि इस माह कौन कौन से ग्रह क्या क्या करने वाले हैं, कौन कौन से ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे, क्या परिणाम ग्रहों के देखने को मिलेंगे। तो ग्रहों की स्थिति के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ग्रहों के राजा सूर्य की, जो कि वर्तमान में अपनी समराशि वृश्चिक में विराजमान है। पंद्रह दिसंबर को अपनी समराशि धनु में प्रवेश करेंगे। वहीं बुध ग्रह इस पूरे माह अपनी शत्रु राशि वृश्चिक में विराजमान रहेंगे। मंगल ग्रह जो कि चेंज नहीं हुए हैं और वे अपनी नीच की राशि कर्क में लगातार विराजमान हो रखे हैं। गुरु ग्रह अपनी समराशि वृषभ में इस पूरे माह विराजमान रहेंगे। वहीं शुक्र ग्रह वर्तमान में अपनी शत्रु राशि धनु में विराजमान है। दो दिसंबर को अतिमित्र राशि मकर में और अट्ठाईस दिसंबर को वापस राशि परिवर्तन कर अपनी सम राशि कुंभ में प्रवेश करेंगे। शनि ग्रह पूरे माह अपनी खुद की राशि कुंभ में स्वग्रही होकर विराजमान रहेंगे। वहीं राहु और केतु अपनी समराशि मीन और कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये हुई ग्रहों की स्थिति की बात। अब आते हैं दिसंबर माह के मेष राशि वालों के मासिक राशिफल पर। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल दे रही हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित है और आप इसे अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपके राशि स्वामी मंगल की बात करते हैं। आपकी राशि स्वामी मंगल लगातार नीच की राशि कर्क में विराजमान है, यानी मेष राशि वालों के लिए मंगल है फोर्थ हाउस में और नीच के हो रखे हैं और इस माह मंगल वक्री भी होने वाले हैं। अब देखिए ये जो परिस्थिति मंगल की बनी हुई है, आपके राशि स्वामी है, वक्री होकर और ज्यादा अग्रेसिव रिजल्ट मंगल देते हैं, परंतु यहाँ पर मंगल नीच के और वक्री होना थोड़ा सा आपको नुकसान पहुंचा सकता है। प्रॉपर्टी के मामले में बहुत ज़्यादा सजगता आपको रखनी होगी। घर परिवार से संबंधित कुछ खर्चे आपको बहुत ज़्यादा बॉदर करते हुए दिखाई देंगे। इस माह आपको अपना एक बजट निर्धारित करके चलना होगा, बहुत ध्यान से खर्च करना होगा, वरना वरना आपको किसी से उधार लेना पड़ सकता है या लोन लेना पड़ सकता है और वो चुकाने में बहुत लंबा समय आपका जाएगा, जिससे फाइनेंशियली आप स्टेबल नहीं हो पाएंगे। आपको इस माह साल के इस लास्ट महीने में अपने माँ के स्वास्थ्य का भी ख्याल रखना होगा। आपको खासकर उनसे ट्यूनिंग बनाकर चलनी है। ऐसा ना हो कि एक कॉन्वर्सेशन गैप की वजह से वो अपने मन के भावों को आपके साथ न रख नहीं पाए और उसके बाद स्थिति और ज़्यादा खराब हो जाए। तो संबंधों को बनाए रखने के लिए उनके साथ टाइम एक्सपेंड कीजिए, उनके भावों को समझिए, उनकी केयर कीजिए। आपको इस समय सोच समझ कर कार्य करने होंगे। वाहन चलाते समय भी सावधानी रखें। मंगल नीच के और वक्री अवस्था में इस समय एक्सीडेंट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बने हुए हैं, इसीलिए जितना हो सके सावधानी के साथ वाहन चलाएं। अब मंगल चूंकि आपके अष्टम भाव के भी स्वामी हैं, अष्टमेश अगर नीच के होकर वक्री अवस्था में फोर्थ हाउस में बैठे तो देखिए ना तो वो लग्न के लिए ठीक है, नहीं वो अष्टम भाव के लिए ठीक है। इस समय यात्राएं करते समय बहुत ज़्यादा सजगता रखें, अपने गुप्त शत्रुओं से सावधान रहें, सीक्रेटली अपने कार्यों को अंजाम दें। कोई भी काम, कोई इंपॉर्टेंट काम करने जा रहे हैं, कोई बड़ा निर्णय लेने जा रहे हैं, आपको किसी को भी नहीं बताना है, बस अपने तक उस बात को रखना है, तभी वो आपका कार्य सफलतापूर्वक संपन्न होगा। वरना अगर आपने अपनी बात को लीक कर दिया तो उस काम में बहुत सारे व्यवधान आएंगे और वो कार्य पूरा नहीं हो पाएगा, जिससे आपका पैसा भी उस काम में स्टक होकर रह जाएगा, यानी अटक जाएगा। इसलिए आपको संभल कर रहना होगा। इस समय आपको जानवरों से भी थोड़ा सा सावधान रहना है और इस समय आपको ससुराल वालों से भी मतभेद नहीं रखना है, अग्रेशन कम रखना है। कोई भी ऐसा वाक्य अपने मुंह से न निकालें जिससे आपके रिश्ते थोड़े से उतार चढ़ाव भरे हो जाए या रिश्तों में गैप आ जाए। थोड़ी सी सावधानी आपके लिए समझदारी से आगे बढ़ने का सबब है। अब बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं सेकंड हाउस पर। आपके सेकंड और सेवंथ हाउस के लॉर्ड हैं शुक्र। शुक्र आपको बहुत अच्छे परिणाम दे रहे हैं। अब तक शुक्र भाग्य स्थान में थे, अब आपके कर्म भाव में आएंगे। यहाँ पर धनेश का कर्म भाव में बैठना। अब यहाँ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर गुरु की दृष्टि भी शुक्र पर बनी हुई है और गुरु नवम दृष्टि से शुक्र को देख रहे हैं। यहाँ पर टेंथ हाउस और शुक्र पर गुरु की दृष्टि होना आपके द्वितीय भाव को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग कर देगा। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। इस समय आपको किसी भी कंट्रोवर्सी में नहीं पड़ना है। अगर छोटी मोटी कोई बात होती है तो आप उसे इग्नोर करें। अपने परिवार में हो चाहे आपकी प्रोफेशनल लाइफ में हो, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि आपको फोकस होकर काम करना होगा। आपको सफलता बहुत शानदार मिलने वाली है। ये महीना जाते जाते, इवन मैं कहूँ कि ये साल का लास्ट महीना है, तो ये साल जाते जाते आपको खुशियां दे जाएगा। आपके टारगेट को आप पूरा कर लेंगे और कुछ बड़े और शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकते हैं। रोजमर्रा के लाभ में वृद्धि होगी, सेल्फ कॉन्फिडेंस इंप्रूव होगा। वहीं जो लोग शुक्र से रिलेटेड काम करते हैं उनको बहुत अच्छी सफलताएं इस महीने देखने को मिलेगी। अगर आप ग्लैमर वर्ल्ड से जुड़े हुए हैं, कोई एक्टर या एक्ट्रेस है और अगर आपकी कोई सीरीज आने वाली है, कोई आप आ, फिल्म में काम कर रहे हैं या फिर कुछ आप कोई भी लाइव शो में आपने परफॉर्म किया है, तो डेफिनेटली इस समय आपका नेम और फेम दोनों ही बढ़ेगा, सफलता बड़ी होती हुई दिखाई देगी। वहीं ये समय दाम्पत्य जीवन के माधुर्य को बढ़ाएगा। अगर रिश्ता बिगड़ा हुआ है तो वो सुधर जाएगा और लव रिलेशनशिप में अगर कोई भी खींचतान है तो वो खत्म हो जाएगी। अगर आप अपने लिए परफेक्ट लाइफ पार्टनर ढूंढ रहे हैं तो ये साल जाते जाते आपको परफेक्ट लाइफ पार्टनर दे ही देगा। तो शुक्र के रिजल्ट आपको ओवरऑल इस महीने बहुत ही अच्छे मिलेंगे। अब आ जाते हैं आपके थर्ड हाउस और आपके सिक्स्थ हाउस पर। आपके थर्ड और सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड हैं बुध। यहाँ पर बुध की अगर मैं स्थिति की बात करूँ तो बुध अच्छे नहीं बैठे हैं, बुध एट्थ हाउस में बैठे हैं। थर्ड हाउस के हिसाब से रिजल्ट अच्छे नहीं कहूँगी क्योंकि अपने से सिक्स्थ बैठे हैं, बुध अपने शत्रु स्थान में बैठे और बुध एक सौम्य ग्रह है जो कि अष्टम में रिजल्ट नहीं देते, तो यहाँ पर बुद्धि भ्रमित हो सकती है। राजनीति से जुड़े हुए लोगों को कई कठिनाइयों का, कई चैलेंजेस का सामना इस समय करना पड़ सकता है। वहीं अगर आप राजनीति में एंट्री लेना चाहते हैं, अपना कोई काम बनाना चाहते हैं, तो आपको बहुत धैर्य रखना होगा क्योंकि ये समय उचित नहीं है। हो सकता है आपका काम अटक जाए। छोटे भाई बहनों के साथ ट्यूनिंग बनाकर रखें क्योंकि वे आपको मॉरली सपोर्ट करेंगे, परिवार आपके साथ रहेगा तो आप बहुत ताकतवर व्यक्तित्व के रूप में उभरेंगे। परंतु यदि आपके भाई बहनों के साथ ही डिस्प्यूट चले तो पैतृक संपत्ति संबंधी बड़े बड़े विवाद उत्पन्न हो सकते हैं और उन उनमें भी आपको नुकसान हो सकता है, तो थोड़ा सा आपको संभल कर रहना होगा। अब सिक्स हाउस की बात करें तो सिक्स हाउस के लॉर्ड बुध अगर एट्थ हाउस में बैठे हैं तो वो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देंगे क्योंकि सिक्स हाउस का लॉर्ड है, अष्टम में बैठा है तो थोड़ा सा बेटर हो जाता है, बैलेंस हो जाता है। दोनों ही स्थान अच्छे नहीं माने जाते और अगर उस भाव का ही स्वामी अष्टम में बैठ गया तो वो आपके शत्रुओं के प्रति आपको सतर्क कर देगा। आपके शत्रु कोशिश जरूर करेंगे क्योंकि वे अभी प्रबल हो रखे हैं, परंतु आपका सिक्स सेंस मजबूत हो जाएगा। आप बुद्धिमत्ता और चातुर्य से अपने शत्रुओं से थोड़ा सा अपने शत्रुओं को भांप लेंगे और उनसे आप सतर्क हो जाएंगे। इससे आपके नुकसान की स्थितियां बच जाएगी। इस समय आपको ननिहाल से अच्छा सपोर्ट मिलेगा, परिवार का मॉरल सपोर्ट मिलेगा। वहीं रुपए पैसों से संबंधित कार्यों में भी सफलता मिलेगी। आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा ख्याल ज़्यादा रखना होगा, खासकर बी पी के जो रोगी हैं उनको थोड़ा सा संभल कर रहना है। हाई बी पी या लो बी पी होना अगर आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है, तो थोड़ा सा अपने खान पान का, अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखें। अब आते हैं आपके फोर्थ हाउस पर। देखिए, फोर्थ हाउस के अंदर मंगल नीच के होकर बैठे हैं। मैंने आपको पहले ही बता दिया, प्रॉपर्टी से संबंधित मामलों में कोई भी बड़ी रिस्क ना लें। इस समय आपको धोखा भी मिल सकता है, इसलिए प्रॉपर्टी के लेन देन के कार्यों में जल्दबाजी नहीं करनी है और बहुत ध्यान से डिसीजन लेना है। नए घर का सपना थोड़ा सा इस समय आपका फीका हो सकता है, इसीलिए आपको धैर्य बनाकर चलना है। जब पॉजिटिव टाइम आएगा आप लगातार मेरा राशिफल देखिए, मैं आपको बता दूंगी कि अब मंगल की स्थिति अच्छी है, आप प्रॉपर्टी से संबंधित कार्य कर सकते हैं। तो थोड़ा सा आपको संभल कर रहना होगा। इस समय माँ के स्वास्थ्य को लेकर चिंता हो सकती है, उनके साथ संबंध बिगड़ सकते हैं, तो उस मामले में भी सतर्क रहें। अब आते हैं आपके फिफ्थ हाउस पर। देखिए, फिफ्थ हाउस के लॉर्ड है सूर्य, जो कि आपके अष्टम भाव में बैठे हैं और पंद्रह दिसंबर को वे चेंज होकर आपके नवम भाव में आ जाएंगे। यहाँ पर पंचम भाव के स्वामी का अपने से पंचम और भाग्य स्थान में बैठना। अब यहाँ पर देखिए समीकरण कैसा बन रहा है, त्रिकोण का स्वामी है, त्रिकोण में ही बैठ रहा है, तो डेफिनेटली बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। खासकर मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए ये समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपको अच्छी सक्सेस अपने करियर को बनाने में मिल सकती है। कोई भी अटकाव है तो वो इस माह खत्म हो जाएगा। स्टडी के अंदर थोड़ा सा फोकस बढ़ाना होगा, अपने टारगेट को लेकर चलना होगा। मन में केवल केवल आपका टारगेट होना चाहिए, तभी आप सफलता प्राप्त करेंगे, क्योंकि मेहनत के बिना, कर्म के बिना कुछ भी नहीं मिलता, भाग्य भी अपना हमारा साथ नहीं देता। इस समय आपको अपनी संतान से बहुत ही अच्छे और शुभ समाचार मिलेंगे, आप उनके प्रति प्राउड फील करेंगे और इस समय आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा, आपके तेज में वृद्धि होगी, आपके बातों में प्रभाव होगा और आपका प्रभाव आपके आसपास के लोगों पर बहुत गहरा पड़ने वाला है। इसलिए इस माह आपको कोई भी कार्य करना है तो बहुत डेडिकेशन से आप उस कार्य को कीजिए, आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि जरूर होगी। अब बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं सीधा आपके भाग्य स्थान पर। भाग्येश और आपके द्वादश स्थान के स्वामी है गुरु। गुरु जो कि आपके सेकेंड हाउस में लगातार बैठे और बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको लगातार देते आ रहे हैं। भाग्येश के हिसाब से और खर्च भाव के हिसाब से गुरु के रिजल्ट बेहतर हैं और ये और अच्छे हो सकते हैं। इस समय आध्यात्मिक कार्यों में अपना मन लगाइए, अपने पुण्य फल में वृद्धि कीजिए, दान पुण्य जरूर कीजिए, क्योंकि गुरु इस समय जिस पोजीशन में है वो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट दे सकते हैं, परंतु अपने भाग्य को मत आजमाइए। इस समय आपको कर्म प्रधान बनना होगा, भाग्य आपका साथ जरूर देगा, पर अपने आप को थोड़ा सा अपने काम में अधिक फोकस करना है। इस समय किसी भी कार्य में लापरवाही मत कीजिए। अगर आपको कोई जैसे बारह ज्योतिर्लिंगों के दर्शन करने हैं, कोई बड़े धार्मिक स्थल की यात्रा करनी है, चार धाम करना है, तो आपकी यात्राएं संपन्न हो सकती है। साल के लास्ट महीने में आप जिस भी तीर्थ स्थल जाना चाहते हैं उसकी कुछ प्लानिंग आप कर लीजिए, आप जरूर जाएंगे। वहीं खर्चों में थोड़ी सी कमी आएगी। इस समय आपके बॉस आपसे प्रसन्नचित्त नजर आएंगे। रिस्की कामों में इन्वेस्टमेंट करते समय थोड़ी सी सावधानी जरूर रखें। अब आते हैं आपके टेंथ और इलेवेंथ हाउस पर। आपके टेंथ और इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड है शनि, जो कि इलेवेंथ हाउस में अपनी खुद की राशि में बैठे हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट शनि के लगातार मिल रहे हैं, आगे भी मिलते चले जाएंगे। नौकरी में प्रमोशन इंक्रीमेंट के योग बन रहे हैं। इस समय आपके काम द्रुत गति से संपन्न होंगे, आपकी सफलताएं सुनिश्चित होती हुई दिखाई देगी, आपके सपने पूरे होंगे। मेहनत के दम पर आप अपनी एक अलग पहचान बनाते हुए दिखाई देंगे। तो ये है मेष राशि वालों का दिसंबर माह का मासिक राशिफल। अब बढ़ते आते हैं आगे और आ जाते हैं इस माह के कुछ विशेष उपायों पर। मेष राशि के जातकों को सफलता प्राप्ति के लिए प्रत्येक मंगलवार के दिन मंदिर में जाकर हनुमान जी की पूजा आराधना करनी चाहिए। उन्हें बूंदी के लड्डू प्रसाद के रूप में अर्पित करें। ऐसा करने से आपकी परेशानियां दूर हो जाएगी। आर्थिक तौर पर समस्याओं का अगर आपको सामना करना पड़ रहा है तो अच्छे धन लाभ के लिए कमलगट्टे की माला लाल वस्त्र में बांधकर गले में धारण कर दें या फिर इसे तिजोरी में भी रख दें। ऐसा करने से आर्थिक समस्या दूर हो जाएगी। मेष राशि के जातकों को मंगलवार का व्रत जरूर करना चाहिए। हनुमान जी की पूजा आराधना करें। इस दिन हनुमान चालीसा और बजरंग बाण का पाठ जरूर करें। इन कार्यों को करने से शिक्षा और व्यवसाय सहित अन्य क्षेत्रों में भी आपको बहुत अच्छी सफलता प्राप्त होगी। वहीं मूंगा रत्न भी आप पहन सकते हैं, परंतु आपको अपनी कुंडली को ध्यान में रखकर ये रत्न धारण करना है। अगर आपके लग्नेश नीच के हैं तो बिल्कुल ना पहने, किसी अच्छे ज्योतिषी से सलाह लेकर ही आप आगे बढ़े। तो ये है कुछ उपाय जो कि आपको इस दिसंबर माह में करने चाहिए अपनी राशि के अनुसार। परंतु यदि आप अपनी पर्सनल जन्म पत्रिका डिस्कस करके अपने सही रेमेडीज के द्वारा भविष्य को संवारना चाहते हैं, कुछ समस्याओं का समाधान प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप करके आप संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें: आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।